आइए सरल संरचना वाले जीवों में प्रजनन के कुछ तरीकों को समझते हैं। तो सबसे पहला तरीका या विधि है विखंडन। विखंडन कोशिका विभाजन के द्वारा होता है। इसका मतलब इसमें एक कोशिका एक से अधिक कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है और बनने वाली प्रत्येक कोशिका एक नए जीव के रूप में विकसित हो सकती है। जैसे अमीबा, लेस्मानिया, प्लाज्मोडियम, इन सभी में हमें कोशिका विभाजन या विखंडन के द्वारा प्रजनन देखने को मिलता है। अमीबा में एक कोशिका दो कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है, जिससे दो नए जीवों का निर्माण होता है। इसी तरह से लेस्मानिया में भी एक कोशिका से हमें दो नई कोशिकाएँ मिलती हैं और ये दोनों कोशिकाएँ नए जीवों के रूप में विकसित हो सकती हैं। लेकिन प्लाज्मोडियम में एक कोशिका बहुत सारी कोशिकाओं में विभाजित हो जाती है, जिससे हमें बहुत सारे जीव देखने को मिलते हैं। जितनी कोशिकाएँ बनती हैं उतने नए जीव मिलते हैं और ये कोशिकाएँ भी फिर विकसित होकर के कई कोशिकाओं में विभाजित हो सकती हैं। इस तरह इसमें जनन होता है। ये सभी एक कोशिकीय जीव होते हैं जिनमें हमें विखंडन के द्वारा प्रजनन देखने को मिलता है। लेकिन यदि हम बहुकोशीय जीवों को देखें तो उनमें हमें खंडन के द्वारा नए जीवों का जनन देखने को मिलता है। जैसे स्पाइरोगाइरा में शरीर विकसित होने पर कई खंडों में टूट जाता है। इनमें से प्रत्येक खंड या टुकड़ा एक नए जीव के रूप में पूर्ण विकसित हो सकता है। इसे हम पुनर्जनन कहते हैं। इस तरह स्पाइरोगाइरा में नए जीवों का निर्माण होता है। इस तरीके से प्लेनेरिया और स्टारफिश जैसे जीवों में भी हमें जनन देखने को मिलता है। यदि प्लेनेरिया या स्टारफिश के शरीर को कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो इनमें से प्रत्येक टुकड़ा एक नए जीव के रूप में विकसित हो सकता है। लेकिन प्लेनेरिया और स्टारफिश में खंडन के द्वारा नए जीवों का निर्माण यहाँ जनन की मुख्य विधि नहीं है, जबकि स्पाइरोगाइरा में खंडन के द्वारा नए जीवों का निर्माण यहाँ पर जनन की मुख्य विधि है। प्लेनेरिया और स्टारफिश में जनन की और भी विधियाँ हैं। फिर भी यदि इनके शरीर को कई टुकड़ों में काट दिया जाए तो प्रत्येक टुकड़ा नए जीव के रूप में विकसित हो सकता है। ये इनकी विशेषता होती है। इसकी तुलना हम छिपकली से भी कर सकते हैं। यदि छिपकली की पूंछ कट जाए तो यहाँ पर उसके शरीर में नई पूंछ विकसित हो सकती है, लेकिन इसे हम जनन नहीं कह सकते क्योंकि कटी हुई पूंछ से नई छिपकली का यानी नए जीव का निर्माण नहीं हो सकता। इसके अलावा सरल जीवों में मुकुलन के द्वारा भी जनन देखने को मिलता है। यह हमें हाइड्रा और यीस्ट जैसे जीवों में देखने को मिलता है। इन जीवों में कुछ कोशिकाएँ जिनमें पुनर्जनन की क्षमता होती है, वे वृद्धि करके नए जीव के रूप में विकसित हो सकती हैं और पूर्ण विकसित होने पर जनक जीव से अलग हो जाती हैं, जिससे नए जीव का निर्माण होता है। इसी तरह से यीस्ट में भी कुछ कोशिकाएँ विकसित होती हैं और नए जीव का रूप ले लेती हैं और विकसित हो जाने पर, पूरी तरह से विकसित हो जाने पर ये जनक जीव से अलग हो जाती हैं, जिससे नए जीव का निर्माण होता है।
इसी तरह हमें बीजाणु समासंघ के द्वारा भी जीवों का जनन देखने को मिलता है। इसका उदाहरण हमें ब्रेड मोल्ड में देखने को मिलता है, जिसे हम राइजोपस भी कहते हैं। इसके दो भाग होते हैं। पहला ये तंतु के समान भाग होता है, जिसे हम कवक तंतु कहते हैं, और दूसरा बल्ब के समान ये संरचना जो मिलती है, इसे हम बीजाणुधानी कहते हैं। इसमें छोटे-छोटे बीजाणु या स्पोर होते हैं। इनकी कोशिका भित्ति काफ़ी पतली होती है और जब ये बीजाणु किसी नमी युक्त सतह के संपर्क में आते हैं तो इनसे नए जीव का निर्माण हो सकता है। तो इस तरह से सरल संरचना वाले जीवों में इन कई तरीकों से प्रजनन हो सकता है।